हलो दोस्तों और निया एपिसोड में आप सभी कस्वागा थे आज के इस वाले वीडियो में मैं आप सभी को ओक्टोबर स्पेशल किया के नए नए अपडेट्स क्लाश ओप क्लेंज में आने बाले हैं तो उसके बारे में डिटेल्स में बताने बाला हूँ तो जाटा क्लेश ओप क्लेंज के नियूज सेक्शन में जाके देख सकते हैं मैं आप सभी को जो आपडेट्स बताऊंगा वह सब जो है फोराम पे रिलीज हुआ था और क्लेश अप्लेंज में जो है बोल भी दिया था यह सब आपडेट जो है आने वाला है क्योंकि यहाप लोग इजी लीग वो थोड़ी सी कम जेम्स के मदद से टेंड कर सकते हैं और एटक्स में अब लोगों को थोड़ी सी मदद मिलेगा दूसरे अपडेट में आ जाते हैं तो यह आप लोग देख सेकते हैं नमबर जो पे जो आपडेट आया है वाल रेकर का जो है ट्रेणिंग को स् और गोलेम्स का भी ट्रेणिंग कोस्ट जो है यह आप लोग कम कर दिया गया है देख सकते हैं गोलेम्स जो है पोटेक्ट करने में ट्रूप्स को पोटेक्ट करने में यानि कि कुईन वाक करने में या फिर बॉलर्स वाक करने में मदद आती थी और उसके बाद बेबी को भी ट्रेइनिंग कोस्ट कम कर दिया गया है तो यहाप आप लोग देख सकते हैं लेवल 1 का जो 15,000 था वो 10,000 कर दिया गया है यानि कि आप लोग जो है फानेलिंग में जो बेभी ड्रेगन को यूज करते थे वह आप जो है थस्ते में मिल रहा है अब लोग जो है मज़े से आप यूज कर सकते हैं उसके बाद यहाप लोग देख सकते हैं वीचेस और बोलर्स का भी ट्रेइनिंग कोस्ट जो है कम कर दिया गया है जो लेवल 1 के वीचेस ते दोसो पचास टार के लिए से लगता था लेकिन आप 175 ही लगेगा और बोलर्स जो है 130 लगता था लेवल 1 क लिए लेकिन आप 110 लगेगा यानिके जो टूफ्स हम लोग अब तक वर्स में यूज करते आए होंगे वह टूप्स अब हम लोग जो है फार्मिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं फार्मिंग के लिए जो है पहले यूज करना थोड़ी सी मुश्किल हो गया था क्योंकि ये इसमिर्ट वाइब यह जो है items करते से त scrub कि यूधि को पना से ङिलस के साथ जो एटक में भी आया है लेकिन गैंश का जो आपडएट तो दोस्त आज की वीडियो में इतना ही था उमीदे कि आपके वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अगर पसंद देए तो वीडियो पर एक लाक करना मत भूलना चैनल पर पहली बढ़ा रहो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लेना ऐसे नहीं ने वीडियो द सब्सक्राइब के लिए बाई बाई बाई